नमस्कार दोस्तों, मैं जय गोस्वामी स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Rpsc official में। दोस्तों, पेपरों की श्रृंखला में हम ऑलरेडी छः पेपर पहले हल कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में अपने हल करेंगे ये कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा पशुधन सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2022 का पेपर हुआ है, जो कि 4 जून 2022 को हाल ही में संपन्न हुआ है। इसके 40 प्रश्न राजस्थान जीके से संबंधित पूछे गए हैं। वो किस प्रकार के पूछेंगे, आइए उनका विस्तृत वर्णन करते हैं मित्रों। ये देखिए, पहला प्रश्न है कि बैराठ जयपुर, तो बैराठ जयपुर है, बैराठ की पहाड़ी जयपुर, बैराठ सभ्यता भी है। बैराठ जयपुर के पास की भीमजी की डूंगरी तल पर दो शिलालेख, बैराठ शिलालेख और लघु शिलालेख की खोज की गई है। तो ये किसने खोज की है? तो यहाँ पर जो शिलालेख मिले हैं कैप्टन बर्ट को मिले हैं, अशोक का भाभरू शिलालेख मिला मित्रों भीमजी की डूंगरी बैराठ से। तो यहाँ पर ये किस किस शिलालेख की खोज की गई है? अशोक के शिलालेखों की खोज की गई। किसने की? कैप्टन बर्ट ने। और बैराठ की सभ्यता की जो उत्खनन है वो किसने किया? बैराठ दयाराम साहनी ने। ये यहाँ पर ये ध्यान रखा, भीमजी की डूंगरी ये काफी बार पूछा गया, भीमजी की डूंगरी कहाँ है? तो बैराठ जयपुर के अंदर आपको करना है इसको। लूणी घाटी डीडवाना बूढ़ा पुष्कर के आसपास स्थित एक महत्वपूर्ण स्थल है। यह निम्नलिखित में से किस युग से संबंधित है? तो लूणी घाटी डीडवाना बूढ़ा पुष्कर ये महत्वपूर्ण स्थल किससे संबंधित? उत्तरी पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उत्तर पुराना पाषाण काल, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रकार के जब प्रश्न आए ना तो वो लगभग मध्य पाषाण पूरा पाषाण काल में ही होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सिसोदिया वंश के पूर्वज बने थे? तो सिसोदिया, तो सिसोदिया मित्रों मेवाड़ से संबंधित है ये सिसोदिया वंश, मेवाड़ का सिसोदिया वंश। जैसे पहले रावल वंश था, तो मेवाड़ में पहले रावल वंश, रावल वंश की स्थापना बप्पा रावल, और बप्पा रावल के समय रावल वंश की स्थापना होती है। और अंतिम शासक कौन होता है? रावल रतन सिंह, जो कि चित्तौड़ के पहले साके में मारा जाता है। अब उसके बाद में रावल रतन सिंह के बाद में राणा हमीर, जो कि सिसोदा ठिकाने का संस्थापक था, तो राणा हमीर से सिसोदिया वंश शुरू हो गया। तो इसके पूर्वज बने, तो पूर्वज कौन बने? राणा हमीर। राणा हमीर को, हमीर का उपनाम क्या है? विषम घाटी पंचानन की इनको संज्ञा दी गई है राणा हमीर को। कुंभलगढ़ प्रशस्ति में हमीर को सिंह के सदृश सूर के समान बताया है। दिवेर की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई? दिवेर का युद्ध जो कि मेवाड़ के मैराथन युद्ध के नाम से जाना जाता है, और दिवेर विजयों का श्री गणेश महाराणा प्रताप का श्री गणेश है। तो किसके बीच में लड़ाई? अमर सिंह फर्स्ट, जहांगीर, जय सिंह, औरंगजेब, राणा प्रताप और अकबर के मध्य। दिवेर का युद्ध कब होता है? पंद्रह सौ बयासी के अंदर।
सवाई माधोपुर के सिवाड़ गांव में स्थित घुमेश्वर मंदिर भगवान शिव का कौन सा ज्योतिर्लिंग है? तो सवाई माधोपुर के सिवाड़ गांव में घुमेश्वर मंदिर है जो भगवान शिव का नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, ये है बारहवां ज्योतिर्लिंग। बूंदी के तारागढ़ किले का निर्माण किसने कराया? तो दोस्तों बूंदी का जो तारागढ़ का दुर्ग है उसका निर्माण राव राजा बरसिंगाड़ा के द्वारा करवाया गया था। बूंदी के तारागढ़ का दुर्ग राव राजा बरसिंगाड़ा द्वारा चौदहवीं शताब्दी में करवाया गया था। अब यहाँ पर राव राजा बरसिंगाड़ा दिया हुआ नहीं है, राव राजा बेर सिंह दिया हुआ है, तो ये इसका कथन सही है। राव राजा बेर सिंह, अजय सिंह, विष्णु सिंह, इनमें से कोई नहीं है नहीं। राव राजा बेर सिंह बूंदी के तारागढ़ किले का निर्माण। नया प्रश्न है, भविष्य में भी इस प्रश्न को पूछ सकते हैं, तो विशेष तौर पर ध्यान रखना है। लोक देवता गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो गोगा जी की समाधि बतानी है। गोगा जी की समाधि जो गोगा मेड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? गोगा मेड़ी, गोगा मेड़ी कहाँ है मित्रों? गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ के अंदर। गोगा जी महमूद गजनवी से जिन्होंने युद्ध किए थे गोगा जी ने। और एक आपको नया प्रश्न बताऊं गो, गोगा जी के बारे में कि बिट्ठू मेहा के जो रिवाले ग्रंथ है एक, बिट्ठू मेहा के रिवाले ग्रंथ के अंदर गोगा जी के युद्धों का वर्णन किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में किसी एग्जाम में पूछा था। झालावाड़ की राजपूत, झालावाड़ शैली की राजपूत पेंटिंग किस राजपूत पेंटिंग स्कूल का हिस्सा है? तो आपको पता है कि चित्रकला है वो चार स्कूल के अंदर बांटी गई है, Mewar school, Marwar school, Hadoti school और ढूंढाड़ स्कूल। तो इसके अंदर जो हाड़ौती के अंदर आ जाता है, हाड़ौती के अंदर कौन कौन से आगे मित्रों? कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ और दुगारी भी एक ध्यान रखना। हाड़ौती के अंदर कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ और दुगारी, ये उपशैलियां हैं वो हाड़ौती की है। वैसे भी झालावाड़ हाड़ौती प्रदेश में आता है तो बिल्कुल सिंपल प्रश्न है, कोई इसमें ज़्यादा इतना सोचने वाली बात नहीं है। मेवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध गेर लोक नृत्य, तो गेर लोक नृत्य मेवाड़ क्षेत्र का प्रसिद्ध है और किसके द्वारा किया जाता है? भीलों के द्वारा किया जाता है। भीलों का जो गेर नृत्य है फेमस है, गेर नृत्य होली के अवसर पर किया जाता है। और गेर नृत्य पुरुष प्रधान नृत्य, ये भी ध्यान रखता है, इसमें महिलाएं भाग नहीं लेती है, पुरुष भाग लेता है। तो गेर नृत्य होली के ऊपर। और ध्यान रखना मित्रों, मेवाड़ और बाड़मेर क्षेत्र में भी गेर नृत्य प्रसिद्ध है। मेवाड़ और बाड़मेर दोनों आ जाए तो मेवाड़ और बाड़मेर करना है।
राजस्थान की भाषा के लिए पहली बार राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया? राजस्थानी भाषा के लिए पहली बार राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया? कवि कुशल लाभ, जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, सूर्यमल मिश्रण और थॉमस टॉड। तो राजस्थान शब्द, राजस्थानी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने किया। और जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने राजस्थानी भाषा का सबसे पहले प्रयोग किया है। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक भवाई शैली में लिखा गया है जो राजस्थान में प्रसिद्ध है? ये प्रश्न काफी बार पूछ लिया गया मित्रों कि भवाई शैली में, शैली में तो भवाई शैली के बागोजी नागोजी नाम आते हैं भवाई शैली से। और इसमें जो प्रसिद्ध है नाटक तो ये जसमा ओडेन, ये भवाली, भवाई शैली में नाम आता है किसका? जसमा ओडेन का आता है। विशेष तौर पे ध्यान रखना, कई बार इस प्रश्न को पूछ लिया गया है। रणकपुर जैन मंदिर पाली निम्नलिखित में से तीर्थ किस तीर्थंकर को समर्पित है? तो जैन मंदिर राजस्थान के जैन मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। पाली में जो रणकपुर के जैन मंदिर है, अब इनका शिल्पी कौन था? देपाक या देपा था। कुंभाकालीन जैन मंदिर है ये, देपाक या देपा इनका शिल्पी था और ये इनके पहले गुरु ऋषभदेव या आदिनाथ को समर्पित है। तो ये ध्यान रखना है, इनका कौन हो जाएगा? ऋषभदेव या आदिनाथ, ये हो जाएगा। ये नेमिनाथ, नेमिनाथ का जो मंदिर है आबू में वास्तुपाल तेजपाल द्वारा निर्मित मंदिर है, वो नेमिनाथ का मंदिर है। निम्न प्रसिद्ध गजल गायकों में से कौन राजस्थान से संबंधित है? अनूप जलोटा, जगत सिंह, गुलाम अली, पंकज सिंह। तो गजल गायिका जगत सिंह का जो संबंधित किससे है? गंगानगर जिले में इनका जन्म हुआ है, राजस्थान से संबंधित है। जगत सिंह की गजलें बहुत प्रसिद्ध है। 1818 में अंग्रेजों के साथ संधियों पर हस्ताक्षर करने वाला जयपुर राज्य का शासक कौन था? तो जयपुर का शासक कौन था? जयपुर का शासक 1818 के अंदर तो जयपुर राज्य ने संधि की थी चार्ल्स मेटकॉफ के साथ। कौन था? मान सिंह। मान सिंह तो इसका था मित्रों, मान सिंह तो ये जोधपुर का, इसने भी अंग्रेजों के साथ संधि की थी। महाराणा भीम सिंह, भीम सिंह ने मेवाड़ का है, इसने भी अंग्रेजों के साथ संधि की, की थी। सवाई जगत सिंह है ये दोस्तों, जगत सिंह का नाम आ जाता है इसके अंदर, जयपुर राज्य से संबंधित, जिसने अंग्रेजों के साथ संधि की थी। बूंदी किसान आंदोलन के नेता कौन थे? तो बूंदी किसान आंदोलन के नेता बताना है। जयनारायण व्यास मारवाड़ से संबंधित है। नैनूराम, बूंदी का कौन है मित्रों? नैनूराम। नैनूराम या न्यूनाराम इसका कहीं कहीं नाम मिलता है। ये बूंदी किसान आंदोलन के नेता थे। बिल्कुल सिंपल सिंपल प्रश्न पूछ रहे हैं मित्रों, बहुत ही सिंपल प्रश्न है बिल्कुल।
भारत की स्वतंत्रता के बाद राजस्थान के गठन के कितने चरण थे? अब एकीकरण के चरणों के बारे में बताना है तो सबको पता है एकीकरण के चरण कितने थे, सात थे। मत्स्य संघ, संयुक्त राजस्थान, वृहत राजस्थान, संयुक्त वृहत राजस्थान, पूर्व राजस्थान, वर्तमान राजस्थान, इनके नाम से एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान का एकीकरण पूरा हो, हो गया था। निम्नलिखित में से कौन सी महिला राजस्थान के सब राजस्थान से संबंधित है जो राजनीतिक जागृति और विकास का हिस्सा थे? तो सुशीला देवी, सरला देवी चौधराई चौधरानी, एनी बेसेंट और अंजना देवी चौधरी। तो जयपुर प्रजामंडल के अंदर मित्रों अंजना देवी चौधरी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो इस इनका नाम आ जाता है अंजना देवी चौधरी है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट उत्तर हो जाएगा। एक मित्रों एक दो प्रश्न मैं आपको और बताता हूँ। एक नगेंद्र बाला का ध्यान रखना, ये पूछा गया है नगेंद्र बाला, नगेंद्र बाला का संबंध किस जिले से है? तो वो है कोटा से। नगेंद्र बाला कहाँ की है? कोटा की है। एक प्रश्न और था कि एक कथन है कि बिना आर्थिक मजबूती के स्वतंत्रता हासिल नहीं की जा सकती। ये कथन है प्रीवियस ईयर में पूछा है, बिना आर्थिक स्वतंत्रता के, बिना आर्थिक मजबूती के स्वतंत्रता हासिल नहीं की जा सकती, ये कथन किसका है? तो ये शांति त्रिवेदी का कथन है, ये राजस्थान से संबंध है उनका। एक ही आंदोलन के नेता कौन थे? तो एक ही आंदोलन उन्नीस सौ इक्कीस बाईस, इसके नेता कौन थे? मोहनदास करमचंद गांधी, जयनारायण व्यास, कुंभाराम आर्य, मोतीलाल तेजावत। तो भीलों से संबंधित है एक ही आंदोलन मोतीलाल तेजावत, ओसवाल जाति में इनका जन्म हुआ है मोतीलाल तेजावत जी का। अपने बहुआयामी रूपों जैसे ऊंट की खाल पर मीनाकारी, श्रवण मीनाकारी और महलों और हवेलियों के चित्रों, उस्ता कला के लिए विश्व प्रसिद्ध है। तो उस्ता कला के लिए कौन है? उस्ता कला के जो कलाकार है लाहौर से आए थे हिसामुद्दीन उस्ता। ये किसके शासनकाल में उस्ताद कहलाते थे? किसके शासनकाल में आए थे? महाराजा अनूप सिंह के शासनकाल में, जो कि कहाँ का राजा था? बीकानेर का। तो ये प्रश्न ध्यान रखना है। भरतरी मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? तो भरतरी का मेला कहाँ लगता है? अजमेर, अलवर, सवाईमाधोपुर, सिरोही। तो भरतरी का मेला कहाँ लगता है मित्रों? अलवर के अंदर, अलवर। भरतरी के जो अनुयायी है जोगी सारंगी वाद्य यंत्र बजाते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा राजस्थान के साथ साझा नहीं होती है? तो राजस्थान की अगर बात करें तो राजस्थान के अंदर मित्रों उत्तर के अंदर लगती है सीमा, किस राज्य की लगती है उत्तर के अंदर सीमा? उत्तर के अंदर सीमा लगती है इसकी उत्तर के अंदर सीमा लगती है पंजाब की, और उत्तर पूर्व में इधर सीमा लगती है हरियाणा राज्य की, और इधर लगती है पूर्व की ओर लग, लगती है अपने इसकी उत्तर प्रदेश की, और इधर दक्षिण पूर्व के अंदर लगती है एमपी की सीमा, इधर लगती है गुजरात की सीमा, और इधर किसकी लगती है? पाकिस्तान की सीमा लगती है। तो पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा की तो लगती है, दिल्ली की नहीं लगती। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? दिल्ली। किसके साथ साझा नहीं होती है? दिल्ली के साथ। पंजाब के साथ नवासी किलोमीटर की सीमा लगती है, ये ध्यान रखना। और 1600 किलोमीटर की सबसे ज़्यादा सीमा लगती है मध्य प्रदेश के साथ। बारह सौ बासठ किलोमीटर की सीमा लगती है हरियाणा के साथ। 877 किलोमीटर की सीमा लगती है उत्तर प्रदेश के साथ। 1022 किलोमीटर की सीमा लगती है गुजरात के साथ। और 1070 किलोमीटर की सीमा किसके साथ साझा करते हैं? अंतर्राष्ट्रीय रेड क्लिफ रेखा पाकिस्तान के साथ साझा करती है। तो कुल मिला के पाँच हज़ार कितनी हो जाएगी? एक चार हज़ार आठ सौ पचास तो ये लगती है राज्यों के साथ सीमा, और एक हज़ार सत्तर किलोमीटर किसके साथ लगती है? पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है। अब वो जिले भी ध्यान रखना, पंजाब के साथ दो जिले हैं, ये हरियाणा के साथ छः जिले हैं, और उत्तर प्रदेश के साथ दो जिले लगते हैं, भरतपुर, धौलपुर। एमपी के साथ सर्वाधिक दस जिलों की सीमा लगती है, गुजरात के साथ छः जिलों की सीमा लगती है, और रेड क्लिफ रेखा पर चार जिले हैं राजस्थान के। बनास बेसिन निम्नलिखित राजस्थान के किस भौगोलिक विभाजन का हिस्सा है? तो बनास का बेसिन है वो किस भौगोलिक विभाजन का हिस्सा है? पश्चिमी रेतीले मैदान, अरावली पर्वतमाला और पहाड़ी क्षेत्र, पूर्वी मैदान, हाड़ौती का पठार। तो बनास बेसिन मित्रों ये पूर्वी मैदान का हिस्सा है। पचपदरा राजस्थान के किस जिले में स्थित खारे पानी की झील है? पचपदरा झील बाड़मेर। किस पचपदरा झील कहाँ है? बाड़मेर। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न पूछा गया, पचपदरा कहाँ है? बाड़मेर के अंदर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान से होकर नहीं बहती है? सिंपल प्रश्न है बिल्कुल। रूपारेल बिल्कुल राजस्थान से बहती है। माही, लूणी ये तो राजस्थान की नदी है। ये ताप्ती है ना, ये राजस्थान की नदी नहीं है। ताप्ती भनस घाटी में बहने वाली नदी है, राजस्थान की नदी नहीं है ये। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान का कौन सा क्षेत्र ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु को अनुभव करता है? तो कोपेन ने अपने जलवायु के अंदर बांटे थे, चार कोड दिए थे, B W H W, B S H W, C W G और ए डब्ल्यू। तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू आ जाता है इधर पश्चिम के अंदर, तो अगर बी डब्ल्यू का पूछता तो वो पश्चिम के अंदर आ जाता।
और उत्तर पूर्व के अंदर आ जाता है सी डब्ल्यू जी, या, या ये उत्तर के अंदर ये बी एस एच डब्ल्यू आ जाता है इधर, और पूर्व के अंदर आ जाता सी डब्ल्यू जी, और दक्षिण के अंदर कौन सा है? ए डब्ल्यू। तो ये यहाँ पर इसका राइट उत्तर क्या हो जाएगा? ए डब्ल्यू मित्रों, क्या हो जाएगा? ए डब्ल्यू किसमें है? सबसे दक्षिण के अंदर आ जाएगा, डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र। मित्रों बहुत अच्छा प्रश्न है और मैंने, मैं अपने वीडियो में काफ़ी बार इसका जिक्र करता हूँ और ये यहाँ पर पूछ लिया गया है। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको पढ़ना है, सिर्फ देखना है। देखो कि लाल दोमट मृदा राजस्थान मिट्टी राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में पाई जाती है। अब आपको समझ नहीं है या लाल दोमट मृदा, तो आप यहाँ पर देखो अंग्रेजी में देखो रेड लोम, रेड लोम का मतलब, मतलब कि ये लाल लोमी मृदा की बात करें, और लाल रोमी लोमी मृदा राजस्थान के दो ही जिलों में पाई जाती है, डूंगरपुर बांसवाड़ा के अंदर। तो यहाँ पर डूंगरपुर ऑप्शन हमें है नहीं, बांसवाड़ा मिल गया तो बांसवाड़ा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले में राजस्थान का कुल वन आच्छादित क्षेत्र सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक वन क्षेत्र कहाँ है? उदयपुर, पाली, बारां, अजमेर। सबसे अधिक है मित्रों उदयपुर के अंदर। न्यूनतम चूरू के अंदर। न्यूनतम प्रतिशत की बात करें तो जोधपुर आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य करौली जिले में स्थित है? तो करौली में कौन सा है? बंद बेटा भरतपुर में, गजनेर बीकानेर में, सोरसन बारां में, केला देवी कहाँ पड़ जाता है? करौली के अंदर, जो कि आपको बताया काली सिंध नदी और काली शील नदी दोनों ही केली दे, केला देवी मंदिर के लिए विख्यात है। सफारी पार्क जयपुर में एक विशाल और सुंदर सफारी पार्क है जो तेंदुआ देखने के लिए लोकप्रिय है। रणथंभौर, माचिया, केवलादेव, रणथंभौर, सवाई माधोपुर, केवलादेव, भरतपुर, माचिया मगरा और झालाना। तो यहाँ पर ये कौन सा हो गया सफारी पार्क जो कौन सा है मित्रों? ये झालाना है जयपुर का। निम्नलिखित में से राजस्थान का राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय, राजकीय पुष्प बताना है तो राजकीय पुष्प रोहिड़ा, पलास, जैस्मीन, कमल तो सबको पता है। रोहिड़ा मारवाड़ का सागवान के नाम से जाना जाता है। रोहिड़ा टिकोमेला अंडोलेटा इसका वैज्ञानिक नाम होता है। और रोहिड़े को एक जरविल नाम का कीड़ा होता है जो कि मरुस्थल के अंदर इसको नुकसान पहुंचाता है। राजस्थान सरकार ने जयपुर, उदयपुर और जोधपुर के वायु गुणवत्ता सूचकांक के बारे में जानकारी साझा करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो ये करंट का प्रश्न है, कौन सा है? राजवायु, वायुराज, हवाराज, राजहवा। तो ये कौन सा है मित्रों? राजवायु है।
निम्नलिखित में से राजस्थान में मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है। अब मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है, बताना है कि जिस, जिसके कारण मरुस्थल नहीं फैलता है। तो अधिक जुताई से तो होता है, अत्यधिक चराई से भी, अत्यधिक जनसंख्या से भी जैविक खेती का मरुस्थल के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। मरुस्थलीकरण के उत्तरदायी नहीं है जैविक खेती। आईसीएआर द्वारा राजस्थान कितने कृषि जलवायु क्षेत्र में विभाजित किया गया है? आईसीएआर के बारे में बताना है। तो इसमें राजस्थान को 10 कृषि जलवायु खंडों में बांटा गया, जो कि first A, first B, first C, second A, second B इस प्रकार है और बहुत इंपॉर्टेंट है। कृषि जलवायु खंड राजस्थान के हर भर्ती परीक्षाओं में पूछे जाने, जाने वाले प्रश्नों में से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता ही है। 2019 के अनुसार भारत में ऊन उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? ऊन उत्पादन 2019 के अंदर सबसे फर्स्ट स्थान पर रहा था राजस्थान। भाखड़ा नांगल नहर परियोजना के बीच संयुक्त नहर परियोजना है। तो भाखड़ा नांगल नहर परियोजना किन के बीच में? राजस्थान, पंजाब और हरियाणा की ये संयुक्त परियोजना है भाखड़ा नांगल नहर परियोजना, जिसमें राजस्थान का हिस्सा कितना? पंद्रह पॉइंट दो परसेंट हिस्सा है मित्रों राजस्थान का। कंवर सेन लिफ्ट नहर शहर को पीने का पानी उपलब्ध करा रही है। तो कंवर सेन लिफ्ट नहर, इसका पुराना नाम लूणकरणसर लिफ्ट नहर था, जो कि किस जिले को पीने का पानी उपलब्ध करवा रही है? बीकानेर को। और इंदिरा गांधी नहर पर अगर पूछ ले सबसे पहली लिफ्ट नहर कौन सी बनी थी, तो वो कंवर सेन लिफ्ट नहर ही बनी थी मित्रों। जाखम बांध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो जाखम बांध सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़, जहाँ की उड़न गैलरी प्रसिद्ध है, जाखम बांध तो किस में जिले में प्रसिद्ध है? जाखम बांध राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है जाखम बांध। निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्थान का सबसे बड़ा थर्मल पावर स्टेशन है? मित्रों छबड़ा, सूरतगढ़, कोटा, काली सिंध, तो यहाँ पर इन दोनों में तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आप छबड़ा और सूरतगढ़ में होंगे। और सबसे ज़्यादा आप अगर ने नहीं पढ़ा तो आप सूरतगढ़ करके आए हो, लेकिन यहाँ पर इसका उत्तर छबड़ा होगा, ये ध्यान रखना। दो ही राजस्थान के अंदर क्रिटिकल, क्रिटिकल ये सुपर क्रिस्टल, सुपर क्रिस्टल जो पावर स्टेशन है वो राजस्थान के अंदर दो ही है, एक तो सूरतगढ़ है और एक छबड़ा है। अगर बड़ा बात कर ले तो सूरतगढ़ है, रूस की सहायता से बनाया गया था, और सबसे पहला कर ले तो आ जाएगा छबड़ा बारह के अंदर। छबड़ा के अंदर इकाइयाँ छः है, वर्तमान के अंदर सूरतगढ़ के अंदर आठ इकाइयाँ कार्यरत है।
निम्नलिखित में से राजस्थान में लंबाई की दृष्टि से सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो पूर्णतः राजस्थान के अंदर सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग वैसे तो एन एच तीन है मित्रों, एन एच तीन या एन एच चौवालीस है, जो कि इसमें ऑप्शन में है ही नहीं। सबसे छोटा राजमार्ग अगर पूछता तो एन एच तीन था, एन एच तीन नेशनल हाईवे नंबर तीन, इसका नया नाम एन एच चौवालीस, तो यहाँ पर चौवालीस नहीं है, ये पूर्णतः राजस्थान की बात कर रहा है तो वो इसका इकहत्तर भी हो जाएगा इसका। राजस्थान में टंगस्टन कहाँ पाया जाता है? कितनी बार बताता हूँ, राजस्थान में टंगस्टन की एकमात्र खान नागौर डेगाना गांव की रेवंत पहाड़ी, नागौर डेगाना गांव की रेवंत पहाड़ी। अगर नागौर आ जाए तो नागौर, डेगाना आ जाए तो डेगाना, रेवंत पहाड़ी आ जाए तो रेवंत पहाड़ी। तो यहाँ पर इसका राइट उत्तर हो जाएगा नागौर। ये मित्रों चालीस परसेंट है इसके जो मैंने करवा दिया आपको, बिल्कुल सिंपल प्रश्न थे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।